थेलो फ्रेंट्स मौनकों स्वागत आपका सुपरफास स्टेडी एन एक्सपरिमेंट पर दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे conveyor belt के inclination के बारे में या फिर आप बोल सकते हैं कि conveyor belt के slope के बारे में बात करेंगे याने कि conveyor belt कितने degree पर inclined होता है और कैसे decide करें कि कौन से conveyor को कितने degree पर inclined करना है और क्या value होनी चीए degree की inclination की यह इस वीडियो में हम जानेंगे तो चलिए वीडियो को start करते हैं conveyor belt की designing में यह बहुत important है कि conveyor belt का inclination कितना होना चाहिए और यह depend करता है type of material जिसको आप conveyor belt से एक जगह से दूसरी जगह shift कर रहे हैं उस पर depend करता है यानि कि अलग-अलग material के लिए अलग-अलग inclination angle आपको रखना है या फिर इससे slope भी कहा जाता है तो यह chart है आप इसका चाहें तो screen shot भी ले सकते हैं यह है chart different type of material के हिसाब से आपको कितना degree आपका slope रखना है conveyor belt का या फिर उसको कितने degree तक आप maximum incline कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए bituminous coal का जो है आप उसको 18 degree तक कर सकते हैं bituminous coal sized अगर वो size में छोटे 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 size में हैं तो उसको आप 15 to 16 degree कर सकते हैं bituminous coal stack slack उसको आप 20 degree तक रख सकते हैं brown coal को आप 18 degree cement portland loose को आप 20 degree clay fine and dry को 22 degree तक आप incline कर सकते हैं यहाँ पर पूरा यहाँ पर value दिया हुआ है rock से ले करके rock sand और आपका coal और cement आपका sulfur इन सब के बारे में दिया हुआ है इसमें तो दोस्तों यह video कापी helpful है क्योंकि interviews में कभी-कभी directly एक question पूछा जाता है और साथ ही अगर आप industry में अगर आप एक conveyor designing पे काम कर रहे हैं आपको conveyor belt एक establish करना है आपको conveyor belt का setup आपको तयार करना है तो यह बहुत ही important है conveyor belt से related और भी बहुत सारे videos मेरे channel पर है चाहे conveyor belt का power calculation हो या फिर conveyor belt का length calculation हो या फिर conveyor belt का roll अगर bundle में रखा हुआ है conveyor belt तो उस roll को measure करके आप ये पता लगा सकते हैं कि कितना लंबा belt roll है तो ये भी आपको मिल जाएगा साथ में अगर conveyor belt का speed आपको meter per second में निकालना नहीं आता है तो उसके लिए भी मेरे channel पर video है conveyor belt के pullis जैसे snap pulley का क्या काम होता है take up pulley का क्या क्या काम होता है इन सब के बारे में आपको detail information और detailed video field से आपको मेरे channel पर मिल जाएगी तो दोस्तों अगर 1% भी video आपको helpful लगी हो तो please channel को subscribe करिएगा आप फिर से मिलेंगे next video में तब तक के लिए